नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K Verma electrical पर। तो दोस्तों, ये वीडियो यूपीपीसीएल की आंतरिक परीक्षाओं से लेकर है, यानी यूपीपीसीएल ने विभागीय परीक्षा तो करा ली है, यानी इस पर कोरोना का कोई प्रभाव नहीं पड़ा है और इसका पेपर करा के इसका रिजल्ट भी दे दिया है। और दोस्तों UPPCL TG2 और अन्य इत्यादि जो परीक्षाएं हैं उनके उन सभी के लिए यूपीपीसीएल कोरोना की बात कर रहा है। यानी हाल ही में अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि यूपीपीसीएल से एक आरटीआई वायरल हो रही थी, तो उसमें परीक्षाओं को लेकर बताया गया था कि कोरोना वजह की वजह से जो आपका एग्जाम सेंटर है उनमें थोड़ा कुछ समस्या चल रही है, तो अभी परीक्षा कोई डिसाइड नहीं किया गया है। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं और दिखाऊंगा इस वीडियो के माध्यम से कि यूपीपीसीएल ने किन विभागीय परीक्षाएं अभी कराई है हाल ही में और चार से पाँच दिन बाद उसका रिजल्ट भी दे दिया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है और बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन सी परीक्षा कराई है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर रखें, क्योंकि आने वाली ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये वो इन्फॉर्मेशन है, यानी नोटिस है। दिनांक की बात करें तो आपका दिनांक उनतीस बारह दो हज़ार बीस, यानी आज ही के दिन का ये कार्यालय ज्ञाप है। और आपको जो संख्या है इसकी यहाँ पर आपको दिखाई दे रही होगी, Uttar Pradesh power corporation limited, ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो कार्यालय ज्ञाप है एक प्रकार का। Uttar Pradesh power corporation limited में विद्युत एवं यांत्रिक संवर्ग के अभियंताओं हेतु दिनांक पाँच बारह दो हज़ार बीस को संपन्न हुई व्यावसायिक परीक्षा भाग एक में सम्मिलित अभियंताओं से अधोअंकित अभियंताओं को एदत उत्तीर्ण घोषित किया जाता है। तो दोस्तों, इससे पहले भी मैंने इसके संबंध में एक वीडियो बनाई थी, यानी जब जो आंतरिक परीक्षा हो रही थी इसके लिए भी मैंने आपसे एक वीडियो बनाई थी। और आज इस जो रिजल्ट ये जारी हुआ है विभाग की तरफ से, इस पर भी मैंने एक वीडियो बना रहा हूँ। तो आप देखें, ये वो छात्र हैं जिन्होंने परीक्षा दी थी, यानी यहाँ पर आप देख रहे होंगे। इससे इसके बाद में और दो नोटिफिकेशन है, तो दोस्तों उन पर भी विचार करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो में अंत तक बने रहें। यहाँ आप देख रहे होंगे लखनऊ केंद्र व्यावसायिक परीक्षा भाग वन, यानी लखनऊ के जो परीक्षा केंद्र बनाया गया था उस पर जिन जिन अभ्यर्थियों ने भाग लिया था और जो उत्तीर्ण घोषित हो गए हैं उनकी जो लिस्ट है ये आप देख रहे होंगे, अनूप कुमार, चंदन कुमार चौबे, और यहाँ पर आपके इनके अभिज्ञान संख्या आपको यहाँ पर दी गई है। यानी आप देख रहे होंगे मयंक मिश्रा, जनरल मुजाहिद, आलोक कुमार, मोहम्मद आरिफ, पुरुषोत्तम यादव। इस प्रकार आप देख रहे होंगे कि लगभग इसमें आपको 12 पेज आपको दिए गए, इतने छात्रों की इसमें परीक्षा, आंतरिक परीक्षा कराई गई है। दोस्तों आप देख रहे हैं कितनी संख्या में ये परीक्षा कराई गई है। इसके लिए कोरोना का कोई प्रभाव विभाग की तरफ से नहीं है। लेकिन फिलहाल बात और आती है, दूसरी बात आती है UPPCL TG2 और आपकी एआरओ और भी जितने भी परीक्षाएं हैं उनके लिए यूपीपीसीएल कोरोना बता देता है। अब दोस्तों आप अनुमान लगा सकते हैं कि यूपीपीसीएल कितना बच्चों के साथ अन्याय कर रहा है और कितना चालाकी से कार्य कर रहा है। अभी कुछ दिन पहले आपने एक आरटीआई देखी थी, उसमें कहा गया था कि कोरोना की वजह से जो सेंटर हैं वो अभी निर्धारित नहीं किए जा रहे हैं, अभी कोरोना की कोई डेट नहीं है। तो दोस्तों अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यूपीपीसीएल ऐसा क्यों करना चाह रहा है। हो सकता हो इसमें सरकार की कुछ चाल हो कि परीक्षा को लेट कराना चाह रहे हों, हो सकता हो इसमें और भी कुछ कारण हो सकते हैं। तो ये जो सूचना है ये निम्नलिखित कार्यालयों को प्रेषित कर दी गई है। तो दोस्तों अब देखते रहें दूसरा एक नोटिफिकेशन है इसी से संबंधित, तो चलिए फिर उसे भी डाउनलोड करके फिर देख लेते हैं। तो दोस्तों दूसरा नोटिफिकेशन ये है आपका, ये भी आज ही के दिन का है, यानी Uttar Pradesh power corporation limited में जानपद संवर्ग के अभियंता हेतु 5 दिनांक, यानी वो भी इसमें मैटर है, और व्यवसायिक परीक्षा भाग 1 इसमें आपको ये आपके दिए गए हैं, दिनेश चंद्र, राकेश कुमार मिश्रा, विवेक शुक्ला, रवि गौतम, इस प्रकार ये जितने भी अभ्यर्थी हैं इसमें इनका दिया गया है। तो दोस्तों ये यूपीपीसीएल की आज की बात नहीं है, जब भी टीजी टू की परीक्षा आती है तो यूपीपीसीएल का यही नाटक रहता है। यानी आपने देखा होगा इससे पिछली जो भर्ती हुई थी वो आपकी 2018 में इसका विज्ञापन आया था, अप्रैल में उसकी परीक्षा के लिए बात की गई थी। तो दोस्तों अचानक काफ़ी बच्चे उस परीक्षा का इंतज़ार करते रहे, लेकिन उसका एग्ज़ाम जल्दी से नहीं हुआ और लगभग इस परीक्षा के लिए उन्होंने लगभग एक साल का समय निकाल दिया और अचानक ही परीक्षा आपकी चुनाव के दौरान इन्होंने करा ली। परीक्षा आपकी हो गई थी जनवरी में, आपको 19 जनवरी और सॉरी जनवरी 2019 में आपको वो परीक्षा देखने को मिली थी। तो लगभग एक साल का टाइम लग गया था। तो दोस्तों ये यूपीपीसीएल का अब की बार का काम नहीं है, हर बार यूपीपीसीएल यही नाटक करता है जब यूपीपीसीएल की परीक्षा आती है। तो चलिए फिर तीसरा नोटिफिकेशन देखते हैं। तो दोस्तों ये वो तीसरा नोटिफिकेशन है, यानी ये भी आज ही के दिन का है। यहाँ पर भी इस परीक्षा के बारे में बात की गई है, यानी यहाँ पर आप देख रहे होंगे व्यावसायिक परीक्षा भाग दो में सम्मिलित अभियंताओं से अधो अंकित अभियंताओं द्वारा एतत् उत्तीर्ण घोषित किया जाता है। यानी यहाँ पे संतोष कुमार यादव जी हैं, शैलेंद्र कुमार, अशोक कुमार, रजनीश प्रकार, अफरोज आलम, उदय प्रताप, सुभाष चंद्र, रंजीत कुमार, अरविंद सिंह, ये इस प्रकार इतने आपके ये अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इस परीक्षा में भाग लिया है और फाइनली ये उत्तीर्ण हो गए हैं। तो लगभग आप देख रहे होंगे लगभग इसमें आठ पेज हैं आपके, इतने सारे ये कैंडिडेट थे, इन्होंने इसमें भाग लिया था परीक्षा में। तो दोस्तों फाइनली जो बात आती है वो यूपीपीसीएल की जो परीक्षाएँ हैं उन पर ही आकर रुक जाती है। तो दोस्तों ये यूपीपीसीएल जानबूझकर ही परीक्षा नहीं कराना चाहता है, जानबूझकर परीक्षाओं को लेट कर रहा है। अब इसके पीछे क्या कारण है ये तो सिर्फ यूपीपीसीएल या इसके अधिकारी ही जानते हैं। तो दोस्तों यूपीपीसीएल और uprvunl और इत्यादि जो वैकेंसी टेक्निकल विभाग से निकलती हैं उन सभी के लिए हमारे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इनसे जुड़ी कोई भी जानकारी के लिए आपको हमारे चैनल पर जानकारी समय से उपलब्ध हो जाती है। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। और एक बात जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है तो दोस्तों प्लीज़ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, काफ़ी बच्चे ऐसे हैं कि वो आपका वीडियो को स्किप करके देखते हैं और उनकी जो जानका-, जानकारी होती मिलती है उन्हें वो अधूरी जानकारी मिलती है और फिर बाद में वो कमेंट करते हैं, यानी तरह तरह की बात फिर कमेंट करके पूछते हैं जो पहले ही वीडियो में बताई गई हैं उन्हीं बातों को फिर वो दोबारा कमेंट करके पूछते हैं। यानी कोई आपकी परीक्षा से संबंधित कोई वीडियो बनाई जाती है तो पहले उस वीडियो को अच्छी तरह से देखेंगे नहीं, फिर बाद में ये पूछेंगे, जो उस वीडियो में बात बताई जाएगी उस पर वो अच्छे से उसको देखते नहीं, स्किप करके देखते हैं और फिर बाद में उसी से संबंधित सवाल पूछते हैं कि इसकी परीक्षा का परिणाम कब तक आ सकता है, या इसका रिजल्ट कब आएगा, सॉरी या इसकी परीक्षा कब तक हो सकती है, और जबकि ये बातें उस वीडियो में बताई गई हुई होती हैं। तो दोस्तों आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप ऐसा ना करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली इन्फॉर्मेशन के साथ, तो तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।